नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ एक बड़े शहर में जीवन पर निबंध। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भूमिका। बड़े शहरों में रहने वाले लोगों का दैनिक दिनचर्या और उनका जीवन शैली काफ़ी अलग होता है। उनकी जीवन शैली काफ़ी व्यस्त रहती है। उनके पास इतना टाइम नहीं होता है कि अपने परिवार वालों से बातचीत कर सके। बड़े शहरों में कई घर तो ऐसे मिल जाएंगे जहां परिवार के सदस्य एक दूसरे से बहुत ही कम मिल पाते हैं, क्योंकि उनके जीवन का जीने का ढंग काफ़ी अलग होता है। वह ज़्यादा अपने कामों में व्यस्त रहते हैं और अपना समय अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। उनको केवल पैसे से प्यार होता है, पैसे के अलावा उनको कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लगती। बड़े शहर में रहने वाले लोग काफ़ी चतुर और पढ़े लिखे होते हैं। शहरी जीवन की विशेषता। शहरी जीवन का सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि यहाँ पर रोज़गार के अनंत अवसर हैं। यहाँ पर लोगों को रोज़गार के लिए अधिक परिश्रम करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर बड़े बड़े कारखाने अधिक संख्या में स्थित हैं। इसलिए यहाँ पर रोज़गार पाना कोई बड़ी बात नहीं है। इसके ठीक विपरीत गांव में रोज़गार पाना काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि गांव में शहर की तुलना में उद्योग बहुत ही कम संख्या में उपलब्ध है। और केवल रोज़गार ही नहीं बल्कि गांव में शिक्षा व्यवस्था, मेडिकल सुविधाएं इत्यादि उतना ठीक नहीं होता है। इसलिए लोग शहरी जीवन जीना अधिक पसंद करते हैं। शहर में जितनी सुविधाएं हमें मिलती है, उसके ठीक विपरीत यहाँ का वातावरण उतना ही प्रदूषित होता है। शहर में कारखानों, मोटर कार इत्यादि से निकलने वाले धुएं शहरी वातावरण को प्रदूषित करते हैं। शहरी जीवन में शिक्षा पद्धति काफ़ी मजबूत और सशक्त मानी जाती है। यहाँ पर बड़े बड़े स्कूल और यूनिवर्सिटी उपलब्ध है। इसलिए अगर किसी को उच्च शिक्षा प्राप्त करना होता है तो उन्हें शहर ही आना पड़ता है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में ऐसी सुविधाएं उपलब्ध नहीं है। बड़े शहरों में स्वास्थ्य की सुविधा और हॉस्पिटल अधिक संख्या में होती है। शहर में किसी भी गंभीर बीमारी का इलाज काफ़ी आसानी से किया जा सकता है। शहर की बिजली चौबीस घंटे उपलब्ध रहती है। परिवहन के लिए शहरों में पक्की सड़कें बनी होती है तथा इसके अलावा बस, ट्रेन, मेट्रो ट्रेन और टैक्सी जैसे बहुत से साधन आसानी से उपलब्ध होते हैं। एक बड़ा शहरी जीवन हमारे लिए वरदान या अभिशाप। शहरी क्षेत्रों में मनोरंजन के लिए बड़े बड़े सिनेमाघर होते हैं।
इसके अलावा यहाँ पर यातायात की व्यवस्था काफ़ी अच्छी होती है। इसके बावजूद भी शहरी जीवन हमारे लिए वरदान और अभिशाप दोनों हैं। अभिशाप की नज़र से देखा जाए तो यहाँ पर प्रदूषण की समस्या सबसे ज़्यादा होती है, जिसके कारण कई गंभीर बीमारी होने का खतरा सबसे ज़्यादा होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वरदान और अभिशाप शहरी जीवन के सिक्के के दो पहलू हैं। शहर में अपराध की संख्या सबसे ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर बड़े बड़े लोग रहते हैं और लोगों को यहाँ पर पैसे की सबसे अधिक लालसा होती है, जिसके कारण लूट मार, डकैती, मर्डर, फिरौती जैसे अपराध यहाँ पर काफ़ी अधिक होती है। शहरी क्षेत्र में रहने वाले कुछ लोग अधिक स्वार्थी होते हैं। अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए वह किसी भी व्यक्ति का बुरा करने से भी पीछे नहीं हटते हैं। शहरी जीवन के अनेकों लाभ हैं, लेकिन अनुचित कार्य करने के कारण यह एक अभिशाप की तरह प्रतीत होता है। तो उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.